हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी हथेली एक स्क्वायरिश शेप बनाती हुई नजर आ रही है, जो यहाँ पर काफी प्रॉमिसिंग है, काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर इनकी रहनी चाहिए। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की, जो यहाँ पर एक स्क्वायर जैसी शेप में नजर आ रही है। और अगर इनकी फिंगर्स को यहाँ पर चेक किया जाए तो आप देख सकते हैं फिंगर्स जो थोड़ी सी शॉर्ट साइज नजर आ रही हैं, थोड़ी सी जल्दबाज पर्सनैलिटी इनकी यहाँ पर नजर आ रही है, जो कई बार कुछ काम शुरू करने में थोड़ी सी जल्दबाजी ये कर सकते हैं और जिसकी वजह से कई बार उनको नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। और अगर हम लेंथ की बात करें पर्टिकुलर फिंगर्स की, तो आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा कि इनकी जो सूर्य फिंगर है वो थोड़ी शॉर्ट है अगर हम कंपेयर करें बृहस्पति फिंगर के साथ। तो बृहस्पति और शनि फिंगर्स की लेंथ काफी अच्छी है, सूर्य फिंगर का थोड़ा शॉर्ट होना यहाँ पर क्रिएटिविटी को थोड़ा सा कम करता है और नेम एंड फेम मिलने के जो चांसेस हैं वो भी थोड़े से वीक रह जाते हैं। बृहस्पति फिंगर की लंबाई यहाँ पर काफी अच्छी है, जो शो करती है काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज को, और साथ ही साथ फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुख भी बृहस्पति से ही देखे जाते हैं। तो यहाँ पर एक अच्छी फैमिली इनकी रहेगी और काफी नॉलेजेबल पर्सनैलिटी इनकी रहनी चाहिए, क्योंकि बृहस्पति माउंट भी यहाँ पर काफी प्रोमिनेंट नजर आ रहा है। शनि फिंगर की बात की जाए तो पूरी तरह से स्ट्रेट फिंगर नहीं है, शनि फिंगर यहाँ पर थोड़ी सी टिल्टेड नजर आ रही है, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से शनि फिंगर में टिल्टेशन हो रही है और एक थोड़ी सी वीक स्ट्रक्चर शनि फिंगर का नजर आ रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर इन्हें ज्यादा हार्डवर्क करनी पड़ेगी, किसी भी काम के लिए ज्यादा एफर्ट्स करनी पड़ेंगी। बहुत इजीली काम नहीं हो पाते अगर शनि की तरफ से प्रॉमिस ना आ रहा हो। व्यक्ति को मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है, काफी एफर्ट्स के बाद ही जो गोल्स हैं वो अचीव हो पाते हैं। उसके अलावा आप देख सकते हैं फिंगर्स के बीच में गैप्स यहाँ पर काफी नजर आ रहे हैं। आप एक तो यहाँ पर दोनों फिंगर्स के बीच का गैप आपको काफी क्लियर नजर आ रहा होगा, दूसरा यहाँ पर सूर्य और शनि फिंगर के बीच में भी आ, काफी फेयर गैप है, जो इनकी इंडिपेंडेंट अप्रोच को शो करता है। ऐसे व्यक्ति काफी इंडिपेंडेंटली काम करते हैं और अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं। थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव भी इस तरह के गैप्स की वजह से व्यक्ति का रहता है। अगर थिकनेस की बात की जाए तो यहाँ पर बेस फैलेंजेस काफ़ी थिक हैं इनकी फिंगर्स के, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना इनके अंदर रहने वाला है। और दूसरी चीज़, अगर हम मरकरी फिंगर की लेंथ की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मरकरी फिंगर जो है सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुँच रही है। बेशक बहुत ज़्यादा लंबाई में नहीं है, लेकिन स्ट्रेंथ वाइज काफ़ी अच्छी है। एक स्ट्रॉन्ग मरकरी फिंगर यहाँ पर जो एक काफ़ी अच्छे बिजनेस एक्यूमेन को शो करती है। काफ़ी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स भी इनके रहने चाहिए और काफ़ी अच्छा बिजनेस एक्यूमेन यहाँ पर मैं इनकी मरकरी फिंगर की वजह से देख पा रहा हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके माउंट्स को, और उसके बाद हम लाइंस को भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर अगर एक लाइन मैं ड्रॉ करता हूँ माउंट्स की सेटिंग देखने के लिए, तो कुछ इस तरह की यहाँ पर लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका कोई भी माउंट लो सेट होता हुआ नजर नहीं आ रहा। मरकरी माउंट जो थोड़ा सा नीचे दिखाई दे रहा है, ये नॉर्मल यहाँ पर फॉर्मेशन है मरकरी माउंट की, और मरकरी फिंगर का अच्छा होना यहाँ पर पॉजिटिविटी ला रहा है। कोई भी माउंट यहाँ पर ज्यादा लो सेट नहीं है, सभी माउंट्स को अप्रोप्रिएट स्पेस यहाँ पर मिलती हुई दिखाई दे रही है। आगे बात करते हैं पर्टिकुलर माउंट्स की, तो बृहस्पति माउंट के बारे में ऑलरेडी जैसे बता ही चुका हूं आपको, काफी उभरा हुआ माउंट यहां पर इनका बृहस्पति दिखाई दे रहा है। फिंगर का साइज, बृहस्पति फिंगर का साइज भी काफी अच्छा है, जिसकी वजह से काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहती है, नॉलेज काफी अच्छी रहती है, लेकिन थोड़ी सी इगोइस्टिक टाइप की नेचर होने के चांसेस भी रहते हैं। ओवरऑल शनि की बात की जाए तो आप देख सकते हैं शनि माउंट यहाँ पर एवरेज है, ना ही बहुत ज़्यादा उभरा हुआ शनि माउंट और ना ही बहुत ज़्यादा अंदर की तरफ दबता हुआ। तो जिस तरह से थोड़ी सी इनकी शनि फिंगर में टिल्टेशन थी, उस कमी को यहाँ पर शनि माउंट पूरा करता हुआ दिखाई दे रहा है। काफ़ी अच्छी भाग्य रेखा इनकी यहाँ पर नज़र आ रही है, आपको दिखाना चाहूँगा, जो यहाँ पर चंद्र एरिया से ऊपर की तरफ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा भाग्य रेखा को। यहां से भाग्य रेखा इनकी शुरू होती हुई और एक स्ट्रॉन्ग लाइन जो पूरी तरह से शनि माउंट तक पहुंच रही है, यह शो करती है फॉरेन से इनकम को, विदेश से इनकम और बाहरी सपोर्ट को शो करती है भाग्य रेखा जब भी चंद्र एरिया से शुरू हो। और यहाँ पर प्रॉपरली चंद्र एरिया से, क्योंकि यह जो एरिया रहता है, जो इस पोर्शन का जो एरिया है, ये सारा का सारा मून एरिया रहता है, और यहाँ से इस भाग्य रेखा का शुरू होना वाइफ की तरफ से, इन लॉस की तरफ से सपोर्ट को भी शो करता है, क्लाइंट्स की सपोर्ट को भी शो करता है, और विदेश से इनकम के चांसेस जो हैं बढ़ जाते हैं, और इवन फॉरेन ट्रैवल्स के चांसेस भी इस रेखा की वजह से काफी स्ट्रांग हो जाते हैं। आप देख सकते हैं इनका जो मनी ट्रायंगल बन रहा है यहाँ भाग्य रेखा से, कुछ इस तरह से एक मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन हो रही है। यह जो रेखा है शनि रेखा, और यह जो रेखा इस इस तरफ से आ रही है इसको हम कहते हैं माइंड लाइन। और जो इनकी बुध रेखा है इसमें थोड़ी सी वीकनेस यहाँ पर आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह से मनी ट्रायंगल बनता हुआ, जो पूरी तरह से कंप्लीट तो नहीं है लेकिन काफी अच्छी और बड़ी फॉर्मेशन जरूर हो रही है। तो इनकम काफी अच्छी रहेगी लेकिन इनके एक्सपेंसेस भी ज्यादा रह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो मरकरी लाइन है वो पूरी तरह से कंप्लीट नहीं है, कुछ ओवरलैपिंग्स मरकरी लाइन में मुझे नजर आ रही हैं। मरकरी लाइन में इस तरह की ओवरलैपिंग्स होना कहीं ना कहीं बिजनेस एक्यूमेन को थोड़ा सा वीक करती हैं और अनडिजायरेबल डिसीजंस व्यक्ति ले सकता है। इसके साथ साथ स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी बढ़ जाती हैं अगर मरकरी रेखा, क्योंकि इस लाइन को हम लिवर लाइन का नाम भी देते हैं, बिजनेस लाइन भी कहा जाता है, और यही लाइन हमारे बिजनेस करने की कैपेबिलिटी को शो करती है, साथ ही साथ यही लाइन हमारी लिवर की फंक्शनिंग को भी शो करती है। और इस लाइन में ओवरलैपिंग्स होना यानी कहीं ना कहीं डाइजेशन का वीक होना भी यहाँ पर इस लाइन से नजर आ रहा है। तो इन्हें अपने खान पान के ऊपर, अपनी डाइट के ऊपर भी खास ध्यान रखना चाहिए। आगे आप देख सकते हैं इनका सूर्य माउंट यहाँ पर जो इनका सूर्य माउंट है यहाँ पर काफी अच्छी स्पेस के साथ है, लेकिन सूर्य रेखा यहाँ पर कंप्लीट बनती हुई नजर नहीं आ रही। सूर्य रेखा यहाँ पर कुछ इस साइज की है जो लगभग 45 के आसपास की एज से एक्टिवेट होती हुई नजर आ रही है। तो उससे पहले कोई बहुत ज्यादा नेम एंड फेम मिलना मुश्किल रहेगा, लेकिन 45 के बाद की एज से काफी अच्छा अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में यह पा सकते हैं। उसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर इनके जो मरकरी माउंट है उसके ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं, एक यही ऐसा माउंट है जिसके ऊपर एक से ज्यादा रेखाएं होना शुभ माना जाता है। तो यह लाइंस काफी बेनिफिशियल रहती हैं। हीलिंग लाइंस का भी इन्हें नाम दिया जाता है। इस तरह की लाइंस होने की वजह से व्यक्ति सोशल वर्कर टाइप की एक नेचर रखता है और दूसरों का भला करना एक ऐसी क्वालिटी व्यक्ति के भीतर रहती है। तो ये सभी क्वालिटीज इनके अंदर रहनी चाहिए। और क्योंकि मरकरी माउंट के ऊपर ज़्यादा सारी लाइंस हैं तो मल्टीपल सोर्सेस ऑफ इनकम होने के चांसेस भी रहते हैं इस तरह की लाइंस होने की वजह से। तो ऐसा व्यक्ति इन्वेस्टमेंट्स को कहाँ करना है, किस तरह से बिजनेस करना है, इन सभी चीज़ों में माहिर होता है, क्योंकि ये लाइंस कहीं ना कहीं बिजनेस एक्यूमेन को भी बढ़ाती हैं। आगे देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को, तो इनकी हार्ट की लाइन यहाँ पर आ, कुछ हल्की डाउनवर्ड ब्रांचेस के साथ चल रही है। इस तरह की ब्रांचेस हार्ट की लाइन में होना यहाँ पर इमोशनल सेटबैक्स को दर्शाती हैं। कुछ ना कुछ इमोशनल सेटबैक्स लाइफ में रह सकते हैं, लेकिन काफी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी रहने वाली है, क्योंकि इनकी हार्ट की लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है और शनि माउंट के नीचे तक ही पहुंच पा रही है। इसकी वजह से मटीरियलिस्टिक अप्रोच भी व्यक्ति की बन जाती है, मटीरियलिस्टिक चीजों के साथ लगाव ज्यादा रहता है, इमोशंस थोड़े कम रहते हैं, लेकिन डाउनवर्ड ब्रांचेस होने की वजह से इमोशनल सेटबैक्स मिलने के चांसेस रहते हैं। आगे आप देख सकते हैं इनकी माइंड लाइन को, जैसे ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि माइंड लाइन काफी अच्छी है इनकी और एक मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन भी कर रही है। तो यहाँ पर एक अच्छी और लंबी माइंड लाइन का होना इनके लिए बहुत बेटर रहेगा, क्योंकि इस तरह की माइंड की लाइन यहाँ पर शार्प माइंड को शो करती है, काफी तेज दिमाग यहाँ पर इनका रहना चाहिए। आगे देख सकते हैं इनकी लाइफ लाइन को, तो लाइफ लाइन यहाँ पर काफी स्ट्रांग है और बाहर की तरफ चलती हुई लाइफ की लाइन जो, अ, फॉरेन ट्रैवल्स को और घर से दूर ज्यादा समय रहने को दर्शाती है। अ, कुछ इस तरह की फॉर्मेशन होने से व्यक्ति को कई बार ट्रैवल करना पड़ता है, ट्रैवलिंग के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। कुछ इस तरह की लाइन जो, अ, बाहर की तरफ निकल रही है और लगभग, अ, 75 के अराउंड एज को यह शो कर रही है, बहुत ज्यादा लंबाई में नहीं है, लेकिन इसके साथ-साथ अंदर एक रेखा का और होना, जो ये अंदर आप लाइन को देख रहे हैं ये असिस्टेंट लाइन कहलाती है लाइफ लाइन की, लेकिन इसका जो स्पेसिफिक नेम है वो मंगल रेखा है। इस तरह की लाइन अंदर की तरफ होने की वजह से व्यक्ति काफी कर्जियस होता है, काफी बहादुर होता है और अच्छी एनर्जी और स्टैमिना भी रहता है व्यक्ति के भीतर। लेकिन, अ, यह लाइन सिर्फ एनर्जी और स्टैमिना के लिए ही नहीं देखी जाती, यह लाइन जो है प्रॉपर्टी के लिए भी काफी मैटर करती है। जिनके भी हाथ में इस तरह की लाइन बनती है लाइफ लाइन के अंदर की तरफ एक स्ट्रांग लाइन का होना शो करता है कि ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना लेता है और, अ, जो प्रॉपर्टी इनहेरिटेड प्रॉपर्टी है वो भी व्यक्ति को जरूर मिलती है। अगर, अ, उनके किसी एंसेस्टर्स के पास प्रॉपर्टी हो तो वो व्यक्ति के हिस्से में जरूर आती है। तो यह लाइन प्रॉपर्टी की एनहेंसमेंट को भी इंश्योर करती है। और कुछ आड़ी रेखाएँ चंद्रमा के एरिया के ऊपर होना ज्यादा फेवरेबल नहीं माना जाता। कोई किसी ना किसी तरह की टेंशंस और मानसिक तनाव इस तरह की आड़ी रेखाओं की वजह से लाइफ में बना रहता है। शुक्र एरिया पर कुछ वरी लाइंस हैं लेकिन बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, जिनकी वजह से फैमिली की तरफ से कुछ वरीज रह सकती हैं। ओवरऑल शुक्र का एरिया यहाँ पर एवरेज है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है लेकिन बहुत ज्यादा वीक भी नहीं है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई क्वेश्चन या क्वेरी रह जाती है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।